नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम अपने सारे कॉन्सेप्ट समराइज कर लें, जो भी हमने पढ़े हैं वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल से। तो वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल पढ़ने से पहले आइए सबसे पहले हम एक बार ये रिवाइज कर लें कि किसी भी दिए गए वृत्त के लिए उसके परिमाप, या फिर अगर हम वृत्त के लिए कह रहे हैं तो परिधि कह लें, और क्षेत्रफल क्या होते हैं। तो अगर कोई हमें वृत्त दिया गया है जिसकी त्रिज्या आर है, तो हम ये कह सकते हैं कि उसकी परिधि परिधि जब भी हम कोई ऐसे आकार की बात करें जो कि रेखाओं से खिंच के नहीं बना है तो परिमाप ना कह करके हम परिधि कहते हैं, मगर आशय जो है वो सेम ही है। तो अगर हम परिधि की बात करें इस दिए गए वृत्त की, तो वो कितनी हो जाएगी? टू पाई आर. और जहाँ पे आर है, मैंने आपको दिखाया इस दिए गए वृत्त की त्रिज्या। अगर हम इसी दिए गए जो वृत्त है उसके क्षेत्रफल की बात करें, तो जब मैं क्षेत्रफल कह रही हूं तो आपको ये बात समझ आनी जानी चाहिए कि मैं इस आकार द्वारा जितनी भी जगह प्रयोग की गई एक स्तर पे उसकी बात कर रही हूँ। तो अगर इसको हम छायांकित करके देख लें तो ये जो यहाँ पे है इसको हम क्षेत्रफल कहेंगे, जो मैंने यहाँ पे आपको गुलाबी रंग से संकेत करके दिखाया। तो क्षेत्रफल अगर हम किसी एक वृत्त का निकालना चाहें तो उसके लिए हमारे पास सूत्र हो जाता है पाई आर स्क्वायर, और यहाँ पे भी जो आर है वो इस दिए गए वृत्त की त्रिज्या है। और परिधि क्या थी? परिधि जो कि इस त्रिज्या की बाउंड्री थी या फिर कह लें परिमाप, तो जो मैंने यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हमें जो बाउंड्री मिल रही है इस त्रिज्या की, वो परिधि होगी। तो जो मैंने पीले रंग से संकेत किया वो परिधि है और जो मैंने गुलाबी रंग से संकेत किया वो क्षेत्रफल है। अब अगर हम इस दिए गए वृत्त की एक चाप की बात करें तो सबसे पहले आइए ये समझते हैं कि जब मैं चाप कह रही हूँ तो मैं किस हिस्से की बात कर रही हूँ। तो एक वृत्त का चाप उसकी परिधि का एक हिस्सा होता है। तो यहाँ पे जो ये नीले रंग से संकेत किया मैंने, वो क्या दर्शा रहा है? एक चाप। तो अब प्रश्न आता है कि एक चाप की जो भी लंबाई है वो हम कैसे पता कराएँगे? तो सबसे पहले आइए ये देखते हैं कि कोई चाप जो है वो हमारे पास इसके केंद्र से क्या कोण बना रहा है। तो मान लीजिए कि ये चाप इस केंद्र से एक कोण बना रहा है थीटा। तो हम यहाँ पे चाप की जो मान है, यानी चाप की जितनी भी लेंथ है यहाँ पे लंबाई है, वो निकाल सकते हैं परिधि की मदद से। तो अगर हमारे पास पूरा पूरा वृत्त था तो वो केंद्र पे बना रहा था 360 डिग्री का कोण, और यहाँ पे हम जब चाप देख रहे हैं तो वो बना रहा है थीटा डिग्री का कोण। तो यहाँ पे अगर हम थीटा को भाग दे दें 360 से और इसको हम गुना कर दें टू पाई आर से, तो हमें चाप की लंबाई पता चल जाएगी। तो इस तरह से हमने चाप की लंबाई निकाल ली जो कि है थीटा, इसको भी हम डिग्री में रखेंगे 360, ये भी डिग्री में है, और इसको हमने एक पूर्ण वृत्त की परिधि से गुणनफल कर दिया। तो अब हमें क्या समझ में आ गया कि एक दिए गए वृत्त की परिधि कैसे निकालेंगे, उसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे और चाप की लंबाई कैसे निकालेंगे। अब आपने जब यहाँ पे चाप बनाया और इसको दो त्रिज्या से इस तरह से जोड़ दिया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ क्षेत्रफल ऐसा है जो कि इस चाप से घिर रहा है। मतलब इस चाप के अंदर का अगर क्षेत्रफल मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि वो ये क्षेत्रफल होगा। और अब अगर मैं आपको बता दूँ कि ये जो क्षेत्रफल यहाँ पे है, इसके लिए हमारे पास एक अलग नाम है जिसे हम कहते हैं त्रिज्यखंड। क्या कहते हैं? त्रिज्यखंड, या फिर हम इंग्लिश में इसे कहते हैं सेक्टर।
तो अब ये बात आती है कि अगर हम एक दिए गए त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे? तो हमारे पास जो तरीका है निकालने का वो काफ़ी सिमिलर है चाप की लंबाई से। अगर आप चाप की लंबाई निकाल रहे थे तो जो यहाँ पे कोण बन रहा था, आपने उसको 360 से भाग दे करके पूरे वृत्त की परिधि से गुणनफल कर दिया। अगर आप त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल निकालना चाह रहे हैं तो आप क्या करेंगे? यही क्रिया करेंगे कि वो कौन सा या कितना कोण बना रहा है केंद्र पे, उसको भाग देंगे 360 से और फिर इसका गुणनफल निकालेंगे पूरे वृत्त के क्षेत्रफल से, जो कि है पाई आर स्क्वायर. तो हमें अभी तक क्या क्या समझ में आ गया कि एक दिए गए वृत्त की परिधि क्या है, उसका क्षेत्रफल क्या है, और अगर हम इस वृत्त का एक छोटा सा हिस्सा ऐसे ले लें जो कि एक चाप बनाए हमारी परिधि पे और दोनों त्रिज्या के बीच में यहाँ पे एक खंड बन जाए जिसे हम त्रिज्य खंड कहते हैं तो उसका क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? Theta degree divided by 360 degree और इसका गुणनफल पाई आर स्क्वायर से। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न ये आ रहा होगा कि त्रिज्य खंड तो दो बन रहे हैं, एक ये लघु त्रिज्य खंड जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, जिसको हम माइनर सेक्टर कहेंगे, और यहाँ पे हमारे पास एक दीर्घ त्रिज्यखंड भी बन रहा है। तो अगर आप यहाँ पे देख पाएँ तो ये वाला जो त्रिज्यखंड है, ये कैसा त्रिज्यखंड हो गया? ये हो गया दीर्घ त्रिज्यखंड। क्योंकि आप देख सकते हो कि जैसे ही हम दो रेखाएँ या फिर हम कह लें दो त्रिज्यों से एक चाप का मेल कराएँ तो एक बड़ी चाप यहाँ बन रही है जिसको हम दीर्घ चाप कहेंगे और एक लघु चाप बन रही है, और उसी अनुसार हमारे पास एक त्रिज्यखंड लघु बन रहा है और एक दीर्घ त्रिज्यखंड भी बन रहा है। तो अब अगर आप चाहें कि हमारे पास जो ये दीर्घ त्रिज्यखंड है, तो हमारे पास अगर ये दीर्घ त्रिज्य त्रिज्य खंड जो बन रहा है, अगर हम उसका क्षेत्रफल निकालना चाहें तो आप कैसे निकालेंगे? पहला तो तरीका ये है कि आप पूरे ही वृत्त के क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर से जो लघु त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल है वो घटा दें। तो एक तो तरीका ये हो गया। और दूसरा तरीका ये है कि आप त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का यहाँ पे सूत्र प्रयोग कर लें और उसमें आपको सिर्फ़ इतनी बात ध्यान देनी है कि ये जो हमारे पास दीर्घ त्रिज्यखंड है, ये जो कोण बना रहा है केंद्र पे, वो हो जाएगा 360 में से अगर हम थीटा को घटा देंगे। तो चलिए आइए मैं यहाँ पे इसको एक सीधे से सूत्र के अनुसार भी लिख लूँ, जो कि हो जाएगा 360 में से थीटा हटा के जो भी आपको कोण मिला उसको आप 360 से भाग दे दें और ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे जो हमें कोण मिल रहा है उसको हम कहते हैं त्रिज्यखंड का कोण, और वो कोण कैसा होता है, जो कि त्रिज्यखंड की चाप इस केंद्र पे बनाती है। अब एक और यहाँ पे हमारे पास वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल आ जाता है, जिसको हम कहते हैं वृत्तखंड, और वृत्तखंड कुछ इस प्रकार का दिखेगा। तो यहाँ पे वृत्तखंड की जब हम बात कर रहे हैं तो वो, वो एक वृत्त की जीवा और चाप के बीच में आने वाला क्षेत्रफल होगा। तो यहाँ पे जो ये क्षेत्रफल मैंने लाल रंग से यहाँ पे अंकित किया है, ये क्या दर्शा रहा है हमें? ये दर्शा रहा है हमें एक वृत्तखंड। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, तो मैं आपको ये बता दूँ कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमारे पास कोई सीधा सूत्र नहीं है, परंतु अगर हम यहाँ पे अपना थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करें तो हम ये देख सकते हैं कि वृत्तखंड का अगर क्षेत्रफल हम निकालना चाहें तो हम इस त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दें, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास किस तरीके की आकृति बन रही है। तो मैं आपको दिखा दूँ कि अगर हम यहाँ पे वृत्त के अंदर ध्यान दें तो हमें कुछ इस तरह की आकृति दिख रही है, और जिसको हम वृत्तखंड कह रहे हैं वो कौन सा हिस्सा है, वो ये वाला हिस्सा है। तो अगर हम इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना चाहते हैं तो हम पूरे ही पहले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकाल लें और उसमें से फिर हम इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो घटा दें। अब यहाँ पे एक बात और अच्छी है कि ये जो हमारे पास त्रिभुज बन रहा है, मान लीजिए कि हम इस जीवा का नाम अगर ए बी दे दें, तो ये जो त्रिभुज ओ ए बी बन रहा है ये एक सम द्विबाहु त्रिभुज है, क्योंकि इसकी जो दो भुजा हैं वो तो दिए गए वृत्त की त्रिज्या के बराबर ही होंगी। तो अगर हम वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकालना चाहें तो वो हो जाएगा किसके बराबर, तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया त्रिज्य खंड, त्रिज्य खंड ओ ए बी के क्षेत्रफल से हम त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल जो है वो घटा देंगे। और ऐसा करके आप निकाल सकते हैं इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज और बताना चाहती हूँ कि अगर आप इस पे ध्यान दें तो आपको यहाँ पे दो वृत्तखंड मिल गए एक जीवा से। एक जीवा से आपको यहाँ पे जो मैंने दर्शाया है ये असल में लघु वृत्तखंड है और इसी जीवा से आपको एक दीर्घ वृत्तखंड भी मिल रहा है। अगर हम परीक्षा की दृष्टिकोण से बात करें तो जब तक आपको प्रश्न में दीर्घ त्रिज्यखंड या दीर्घ वृत्तखंड के बारे में ना कहा जाए तब तक आप लघु त्रिज्यखंड और लघु वृत्तखंड को ही समझ के प्रश्न का हल करेंगे। तो मुझे आशा है कि अभी तक मैंने आपको यहाँ पे जो भी सूत्र बताए और एक वृत्त से जुड़े हुए जो भी क्षेत्रफल बताए उनका आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आया होगा। तो क्योंकि अब हमें ये बातें अच्छे से समझ में आ गई हैं तो चलिए आइए अपने कॉन्सेप्ट को और मजबूत करने के लिए हम इसके ऊपर कुछ प्रश्नों का हल करें। तो पहला प्रश्न हमें ये दिया गया है कि त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाले वृत्त के 60 डिग्री कोण वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो चलिए आइए इसके अनुसार पहले एक आकृति बना लें और यहाँ पे हमें कहा गया है कि हमें इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और यहाँ पे हमें त्रिज्या 6 सेंटीमीटर और इस त्रिज्यखंड का जो कोण है वो 60 डिग्री दिया गया। तो एक बार हम यहाँ पे याद कर लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई त्रिज्यखंड है तो त्रिज्यखंड का आपके पास जो क्षेत्रफल है उसका सूत्र क्या हो जाएगा। तो अगर आप मेरे साथ इस प्रश्न का हल कर रहे हैं तो बिल्कुल सही से पहले सूत्र लिखें। तो जो भी हमारे पास यहाँ पे कोण बन रहा है केंद्र पे उसको हम 360 से भाग दे करके फिर क्या करेंगे, पूरे ही वृत्त का जो क्षेत्रफल है उसको यहाँ पे गुणनफल कर देंगे। और यहाँ पे क्योंकि हम क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो इसकी इकाई जो है वो आपके पास द्विघात रूप में इस तरह से आएगी। तो क्योंकि यहाँ पे सेंटीमीटर था तो मैंने यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर लिख दिया। तो चलिए आइए यहाँ पे हम अपने नाप लिख देते हैं और थीटा का जो यहाँ पे माप हमें दिया गया है वो है 60 डिग्री और इसको हम 360 डिग्री से भाग देंगे और पाई जब तक हमको ना कहा जाए तो हम बाईस बटा सात ही लेते हैं।
और आर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे छः और छः का हमको आर स्क्वायर की वजह से मिल गया। तो चलिए आइए इसे हल कर लेते हैं। तो साठ और इसको अगर करेंगे तो छः और छः और छः। तो यहाँ से हमें बाईस को अगर हम छः से गुना कर दें और फिर सात से भाग कर दें तो हमें क्षेत्रफल मिल जाएगा। और अगर हम यहाँ पे गुणनफल निकालना चाहें तो छः को दो से गुणन करेंगे तो बारह, फिर छः को दो से गुणन करेंगे तो बारह और एक तेरह। तो एक सौ बत्तीस बट्टे सात सेंटीमीटर स्क्वायर हमारे पास इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल आ गया। विद्यार्थियों में अक्सर ये एक प्रश्न रहता है कि क्या हमारा जो हमारी उत्तर है इस तरीके से छोड़ना ठीक है या हमें इसके लिए दशमलव प्रसार भी निकालना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपको प्रश्न में पाई का माप तीन दशमलव एक चार लेने को कहा गया है तो इसका संकेत है कि आपको जो भी यहाँ पे नाप निकालना है वो एक दशमलव प्रसार में होना चाहिए। और जैसा कि इस प्रश्न में हमको नहीं बताया गया था कि पाई का माप क्या है और हमने पाई को बाईस बटे सात लेकर के इस प्रश्न का हल किया, तो आप अगर इसका उत्तर इस रूप में छोड़ देंगे तो आपको पूरे अंक मिलेंगे। चलिए आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक घोड़े को एक खूंटे से 28 मीटर लंबी रस्सी से बाँध दिया गया है। मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल निकालें जहाँ घोड़ा घास चर सकता है। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये किस तरीके का एक आकृति हमारे पास बनेगी। तो एक घोड़े को एक खूंटे से बांधा गया और वो जो रस्सी है वो 28 मीटर लंबी बताई गई। तो यहाँ पे मैं इसको 28 मीटर लिख देती हूँ। और आप खुद ही सोच सकते हैं कि अगर इस लंबी को हम, इस लंबी रस्सी को हम पूरा खींच दें, मतलब स्ट्रेच कर दें अगर, तो वो इस तरीके की हमें एक आकृति देगी, एक क्षेत्रफल देगी जहाँ घोड़ा घूम सकता है। और यहाँ पूछा गया है कि मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल निकालें जहाँ घोड़ा घास चर सकता है। आशय ये है कि हमें पूरे उस मैदान का क्षेत्रफल बताना है जहाँ घोड़ा चर सकता है। हम ये नहीं कह रहे कि वो हमेशा ही यहाँ पे उसकी परिधि पर ही रहेगा, मगर अगर हम परिधि निकालना चाहें या ये बताना चाहें कि वो एक कैसी आकृति बनेगी तो वो एक वृत्त होगा जिसका त्रिज्या, जिसका रेडियस हमारे पास 28 मीटर आएगा। तो चलिए आइए, क्योंकि हमने इस प्रश्न को ये समझ लिया कि हमसे यहाँ पे क्या पूछा जा रहा था, एक वृत्त का क्षेत्रफल पूछा जा रहा था जिसकी त्रिज्या जो है वो 28 मीटर होगी।
तो इस प्रश्न में मैं ये आपको बताना चाहती हूँ कि मेन या फिर कह लें कि सबसे ज़रूरी भाग यही था ये समझना कि प्रश्न कह क्या रहा है। तो अगर एक खूंटे से 28 मीटर लंबी रस्सी बांधी गई है तो ये घोड़ा एक भाग मतलब कह लें कि सबसे ज़्यादा अगर इस रस्सी को स्ट्रेच कर दें तो वो एक वृत्त बनाएगा और उससे बाहर ये घोड़ा नहीं जा पाएगा। तो वो क्षेत्रफल जहाँ ये घोड़ा घास चर सकता है, वो एक वृत्त का क्षेत्रफल आ जाएगा, जिसकी त्रिज्या 28 मीटर होगी। तो वृत्त का क्षेत्रफल निकालने के लिए सूत्र हमारे पास एकदम सरल सा है, जहाँ पे हम पाई आर स्क्वायर करते हैं। प्रश्न में हमें पाई के लिए भी दे दिया गया कि आप बाईस बटे सात उसका मान रखिए। आर जो है वो 28 है, क्योंकि स्क्वायर है तो इसको दो बार गुणनफल कर लेते हैं। और क्योंकि हम यहाँ पे क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो इसकी इकाई जो है वो स्क्वायर में आएगी और यहाँ पे मीटर स्क्वायर होगी। तो अगर हम इसको करेंगे तो हमारे पास सात चौको अट्ठाईस आ गया तो बाईस गुणनफल हमें करना है चार और अट्ठाईस से। तो आइए चलिए इसको हम कर लेते हैं। तो 22 को अगर हम चार से गुना करेंगे तो अट्ठासी और अट्ठासी का हमें गुणनफल निकालना है अट्ठाईस से, और जो भी हमारे पास उत्तर आएगा वो मीटर स्क्वायर में होगा। तो एक बार आइए इसको यहाँ पे कर लेते हैं। तो अगर हम आठ को आठ से गुना करेंगे तो चौसठ हासिल लगा छः, आठ को आठ से गुना करेंगे तो चौसठ और छः सत्तर। और अगर हम यहाँ पे दो को आठ से गुना करेंगे तो सोलह हासिल लगा एक, आठ और दूनी सोलह और एक सत्रह। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया चार छ चार, दो। तो ये हमारे पास उत्तर हो गया चौबीस सौ चौसठ मीटर स्क्वायर। तो मुझे आशा है मैंने इस वीडियो में आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।